ओके, लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी ब्लेंडिंग मोड की। अब हम बात करते हैं ब्लेंडिंग ऑप्शंस की। अब ब्लेंडिंग ऑप्शंस क्या होती हैं? हम फिलहाल ब्लैंक्स की बात करते हैं कि अगर हमने यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा हुआ है, अगर मैंने इसके ऊपर Blending Option यूज़ करनी है तो क्या प्रोसीजर होगा। Blending Option क्या होती है? जस्ट लाइक आपका स्टॉक, कि अगर आपने इसके ऊपर आउटलाइन लगानी हो, इसके अंदर इनर ग्लो यूज़ करना हो, आउटर ग्लो यूज़ करना हो, या व्हाटएवर आपने अपने टेक्स्ट को या किसी भी चीज़ को इम्पोर्टेंस बढ़ानी हो, इसकी डिज़ाइनिंग बढ़ानी हो, उसकी ऑप्शन होती है ब्लेंडिंग मोड की। और ब्लेंडिंग मोड कहाँ से ओपन होता है? नंबर वन, एक काम तो होता है जब वो लेयर पैनल है, इस जब लेयर पे हमने क्लिक किया होगा, इसी के नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन लिखा एफ एक्स, एफ एक्स पे क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन आ जाएगी ब्लेंडिंग ऑप्शंस। उस पर क्लिक करोगे पूरा पैनल खुल जाएगा लेयर स्टाइल के नाम से। ये सारी ब्लेंडिंग ऑप्शंस हैं। यहाँ ये नहीं करना आपने, तो आप इसी लेयर के ऊपर इस जगह पे जहाँ पे नाम नहीं लिखा होता, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ऑप्शन खुल जाएंगे। जिस तरह मर्जी खोल लें। अच्छा चलो हम स्टार्ट करते हैं स्टॉक से। स्टॉक पर क्लिक किया, स्टॉक बेसिकली आपकी आउटलाइन होती है, आउटलाइन लगाई। अब इसकी मैं साइज़ जितना मर्जी बढ़ा लूँ, साइज़ के बाद इसकी ओपेसिटी मैं कम कर लेता हूँ, इतने परसेंट नज़र आना चाहिए, इतने ना नज़र आना चाहिए। तो मैं चाहता ही हूँ कि मेरे पास टेक्स्ट के स्टॉक लगा भी हो। चलें स्टॉक क्लिक किया, अब मैं इसका साइज़ बढ़ाता हूँ, साइज़ और ओपेसिटी, ठीक। और इसके अंदर जस्ट फॉर स्टॉक के लिए भी ब्लेंडिंग मोड होता है, कि मैं ब्लेंडिंग मोड को ओवरली कह दूँ। अब मतलब ब्लेंड जस्ट ये स्टॉक लगा हुआ है, ये ओवरली पे काम कर रहा है। उसके बाद नीचे से कलर भी होता है, स्टॉक कलर लगा लें, ठीक है। मैं मोड खत्म कर देता हूँ, अब ये स्टॉक कलर यूज़ हो रहा है। Because stock वैसे मोस्टली बिल्कुल लाइट सा अच्छा लगता, लगता होता है, और लाइट सा भी हम आउटसाइड लगाते हैं। इनसाइड और चीज़ है, इनसाइड क्या होता है कि आपके टेक्स्ट की जो विड्थ होती है वो मेजर नहीं करती, उसके अंदर ही आपका स्टॉक लगा होता है। समटाइम ये भी यूज़ करना पड़ जाता है, लेकिन बहुत कम यूज़ होता है ये। नॉर्मली जो टेक्स्ट यूज़ करते हैं हम स्टॉक वगैरह, वो आउटसाइड यूज़ किया जाता है, ठीक है। और सेंटर के अंदर कि सेंटर लाइन, मतलब कि इसका मतलब ये होगा कि आपका टेक्स्ट के बाहर मतलब है इनसाइड ही, लेकिन वो टेक्स्ट की विड्थ को कम नहीं कर रहा। जो इनसाइड होगा ये टेक्स्ट की विड्थ कम कर देगा, तो टेक्स्ट की जो मोटाई है वो कम हो जाएगी और इसके अंदर की तरफ लिखा जाएगा। जो सेंटर में होगा ये आपका टेक्स्ट है इनसाइड, लेकिन वो टेक्स्ट के विड्थ के बाहर वाली साइड पे है, और आउटसाइड में टोटली ये बाहर होगा, मतलब टेक्स्ट ऊपर होगा और आपका वर्डिंग साइड पीछे आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया स्टॉक। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं इनर शेडो। इनर शेडो क्या होता है बेसिकली, इस पर क्लिक करते हैं इनर शेडो, जो अंदर वाली साइड पे थोड़ा सा आपके पास, मैं अगर इसको साइज बढ़ाऊँ आपको आइडिया होगा, इस कलर को चेंज कर लेते हैं हम।
ये अब क्या हुआ है, वो अंदर से शेडो लगाया, लेकिन शेडो की विड्थ इतनी ज़्यादा थी जिसकी वजह से शेडो मुकम्मल कवर्ड हो गया। मैं थोड़ा सा साइज़ कम करता हूँ इसका, ये फिर उसका आप एंगल सेट करते हैं थोड़ा सा। ओपेसिटी कम ज़्यादा करने से क्या हो रहा है कि वही आप जो पहले काम करते थे कि हम मतलब 31% आपका ये रेड कलर यूज़ हो रहा है और बाकी 69% हमारा जो ब्लैक कलर जो उसका अपना कलर था टेक्स्ट का वो यूज़ हो रहा है। ओपेसिटी को और बढ़ाते हैं, ये हो गया। उसके बाद डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या है कि अभी आपका जैसे ये सी है, सी में जस्ट ये सी नज़र आ रहा है, बाकी जो ये वाला जो वर्डिंग है ये एस का बेसिकली शेडो आ रहा है। तो इसको मैं अगर डिस्टेंस को कम करता हूँ तो बेसिकली ये आप देखें अब ये मुकम्मल एस इसी के ऊपर ही आ रहा है। तो डिस्टेंस है, इन साइड डिस्टेंस होगा, आउटसाइड नहीं होगा। जितना डिस्टेंस बढ़ाते जाएंगे एंगल थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे just like this enough for us. मतलब हमारे पास तीन चीज़ें इम्प्लीमेंट हैं। एक आपके पास जो टेक्स्ट का अपना कलर है ब्लैक कलर का, एक उसके बाद इनर शेडो जो वाइट कलर का है, और एक उसके बाद स्ट्रोक जो येलो कलर का है। ठीक हो गया। अच्छा, इनर ग्लो की बात भी कर ले साथ कर लेते हैं। अब इनर ग्लो क्या चीज़ है? ग्लो होता है थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होकर बढ़ना। जो शेडो है बेसिकली ट्रांसपेरेंट नहीं हो रहा, शेडो जस्ट आप कलर कर रहा है। ग्लो और चीज़ है, ग्लो थोड़ा सा और समझाता हूँ मैं आपको। ठीक है, अब ये इनसाइड ग्लो कर रहा है। ठीक, फिर ग्लो के अंदर ऑप्शन और भी होती है कि हम ग्लो को सॉलिड कलर भी यूज़ कर सकते हैं और ग्रेडियंट यूज़ कर सकते हैं। ग्रेडियंट क्लिक क्लिक करते हैं, ग्रेडियंट के लिए इस पर क्लिक किया, अपनी मर्जी ग्रेडियंट जो चूज़ करना है चूज़ कर लें। अब ये जस्ट फॉर इनर ग्लो के लिए ग्रेडियंट यूज़ किया हुआ है। तो साइज़ थोड़ा कम करते हैं, ऑपेसिटी हम सिंपली ये पकड़ते हैं, ले हो गया। ठीक, तो नेक्स्ट थोड़ा सा बात करें स्टेन की।
स्टेन के अंदर क्या होता है बेसिकली कि हम इसके अंदर दो से तीन शेड्स आ जाते हैं। जिस तरह अगर मैं हम इसको यूज़ करता हूँ, फॉर एग्जांपल साइज़ बढ़ाते हैं, लेकिन अभी नज़र इसलिए नहीं आ रहा होगा कि हमारा कलर ब्लैक है। हम कलर क्लिक करते हैं, कलर वो मैं वाइट कर लेता हूँ या कोई और कलर। आप इसका स्टेन यूज़ करते हैं। ये डिफरेंट नज़र आ रहा है कि आपके पास इसकी ब्यूटी थोड़ी सी और बढ़ रही है कि आपके पास दो या तीन शेड्स के अंदर वो ग्लो भी कर रहा है, दरमियान से ऊपर भी रहा है साथ में। अच्छा, उसको ओपेसिटी कम करते हैं और साथ में इसके बाद ये ये आप कंटेंट चेंज चेंज कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि आपका उसका यूज़ करने का स्टाइल डिफरेंट आ रहा है। ये रखते हैं और साथ में हम स्टॉक को थोड़ा सा ना कलर चेंज कर लेते हैं वाइट, और थोड़ी सी इसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर देते हैं this one. Now readability भी अच्छी है और टेक्स्ट का स्टाइल भी अच्छा लिखा जा रहा है। तो बेसिकली Blending Option क्या होती हैं आपके पास कि जो आप लिखा हुआ है टेक्स्ट या व्हाटएवर जो लेयर यूज़ की हुई है उसके अंदर एडिटिंग करता है। दोबारा देख लेते हैं आती कहाँ से है कि यहाँ पे आपने डबल क्लिक करना है, डबल क्लिक करने से ये सारी Blending Option आती हैं। ठीक है, अभी हमने बात की है मतलब फर्स्ट 1 2 3 4, फर्स्ट हमने बेवल छोड़ दिया, बाकी हम करते हैं नेक्स्ट कंफर्म। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कलर ओवरले। कलर ओवरले क्या होता है कि अगर हमने इसके ऊपर कोई और कलर यूज़ करना हो, मैं अभी इन दोनों को अनचेक कर देता, कर देता हूँ, तो ये दोनों नहीं लगे हुए। अब जस्ट हम कलर ओवरले लगाते हैं। कलर ओवरले लगाया, इसको मैं कोई भी कलर चेंज कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल this red, और इसमें ब्लेंडिंग में नॉर्मल, और इसके ओपेसिटी हम ले लें। बेसिकली अगर जस्ट अगर आपने कलर फिल करना हो ना, बेसिकली ये सेपरेट ऑप्शन होती है, चाहे हम एक दो तरीके हो सकते हैं। अगर हम कलर ऐसे करना हो हमने, तो मैं इसके इफेक्ट ख़त्म कर देता हूँ कि इफेक्ट नहीं लगाना हमने, और जस्ट कलर चेंज करना हो तो टेक्स्ट पे जाएँ, सेलेक्ट करें और यहाँ से इस पर क्लिक करके आप कलर चेंज कर लो, कलर चेंज हो गया। अब यही ऑप्शन हम वहाँ से भी कर सकते हैं। डबल क्लिक किया, डबल क्लिक, अब हमने इसके ऊपर कलर ओवरले भी किए, मैं इस पर क्लिक करके इसे कलर ब्लैक कर देते हैं दोबारा से, और ब्लेंडिंग में नॉर्मल और ओपेसिटी। अब बेसिकली इस टेक्स्ट का कलर वाइट है, लेकिन हमने जो कलर ओवरले यूज़ किया हुआ है वो ब्लैक यूज़ किया हुआ है, जिसकी वजह से ब्लैक शेड आ रहा है। क्लियर हो गया। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं थोड़ा सा आगे।
ग्रेडियंट ओवरले, कलर ओवरले आप ये अज्यूम कर लें कि आपका ये पेंट बकेट टूल है कि जो हम कलर लगा रहे थे उसकी जगह पेंट बकेट टूल से लगाना है या यहाँ से लगा लें। और कलर ग्रेडियंट क्या होता है कि जी आपने डिफरेंट दो तीन शेड्स लगाने हो, तो क्लिक किया, ये ले, ठीक है, कि यहाँ ग्रेडियंट चूज़ किया कि जी अगर आपने दो तीन कलर का कंट्रास्ट करना है वो, और यहाँ से उसके स्टाइल्स, और इसको स्केल थोड़ा बढ़ा देते हैं मुझे, फिर स्टेन ख़त्म कर देते हैं, स्टेन, और दिस वन ये हो गया। अब बेसिकली ग्रेडियंट लगा हुआ है टेक्स्ट के ऊपर, ठीक है। इस तरह पैटर्न, पैटर्न क्या होता है कि आपने डॉटेड यूज़ करना हो दरमियान में डॉट्स या फिर कोई भी अपने डिफरेंट स्टाइल यूज़ करने हो, छोटा रखता हूँ ये, ठीक है। अब आइडिया ये डॉट्स यूज़ हो रहे हैं, हालांकि अभी जस्ट हमने कुछ भी यूज़ नहीं किया हुआ, कोई भी ब्लेंडिंग मोड यूज़ नहीं हुआ। अब जस्ट पैटर्न लगा हुआ है, पैटर्न कौन सा है कि डॉटेड वाला, आप ये चूज़ कर लेते हैं डॉटेड। बेसिकली जैसा कारपेट करता है ना, डिफरेंस दो तीन ऑप्शन यूज हुए होते हैं कारपेट के अंदर, ये वो पैटर्न यूज़ कर रहा होता है ओवरले के अंदर। उसके बाद outer glow, outer glow inner glow की तरह का ही है, लेकिन इनर ग्लो इनसाइड कर रहा था, आउटर ग्लो आपको आउटसाइड करेगा। हम लगाते हैं ओपेसिटी, स्केल थोड़ा सा कम। और समटाइम होता है ऐसा कि आपका जो बैकग्राउंड होता है ना कलर, वो भी मैच कर रहा होता है आपके टेक्स्ट के साथ, उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम यूज़ करते हैं आउटर ग्लो। एग्जांपल लेते हैं हम, मैं इसके अंदर कलर ओवरले यूज़ करता हूँ और कलर ओवरले के अंदर हम ये बैकग्राउंड कलर पिक कर लेते हैं। देखिए अब सेम बैकग्राउंड कलर है, लेकिन वो आपकी रीडेबिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि हमने आउटर ग्लो लगाया हुआ है। अगर आउटर ग्लो को अनचेक कर देंगे तो अब ये देखिए, मतलब हम सेम कलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन रीडेबिलिटी बढ़ाने के लिए हमें इस तरह की कोई आउटर ग्लो या इनर ग्लो या शेडो यूज़ करना पड़ेगा, जिससे अगर सेम कलर की हम एक, एक ही ट्यून यूज़ की हुई है कलर की, तो उसके अंदर ही आपका टेक्स्टबिलिटी रीडेबिलिटी बढ़ती रहे। जी क्लियर है? ये सारी ऑप्शंस हैं। अब आपका काम ये होगा कि आप वन बाय वन सबको ट्राई करो, ठीक है। हमने भी बेवल पे काम नहीं किया, बाकी सारे कंप्लीट कर लिया। और नेक्स्ट लास्ट ड्रॉप शेडो देख लेते हैं। ड्रॉप शेडो क्या होता है बेसिकली, जो शेडो आप नीचे तो शेडो लगा रहे होते हैं बेसिकली। मैं शेडो थोड़ा सा ओपेसिटी ज़्यादा करता हूँ और इसको हम नॉर्मल कर देते हैं।
इसका नॉर्मल साइज कम और नॉइस ख़त्म। ये ले, क्लियर हो गया कि अब हमारे पास कलर आउटर ग्लो भी यूज़ हुआ हुआ है, अब आउटर ग्लो ख़त्म हो गया, ड्रॉप शेडो है और जस्ट ये। क्लियर हो गया। बेसिकली ये Blending Option थी, ठीक है। इनको यूज़ करें और अपना कोई भी ब्रोशर, कोई डिज़ाइनिंग कुछ यूज़ करें। अब दो चीज़ें, एक Blending Option है वो जो एफेक्ट से आएंगी, और एक ब्लेंडिंग मोड है जो हर लेयर के लिए डिफरेंट होता है। मतलब आप जिस भी लेयर क्लिक करेंगे उसका ब्लेंडिंग मोड चेंज कर लिए, ये ब्लेंडिंग मोड है। आई होप आपका ब्लेंडिंग मोड भी क्लियर हो गया और Blending Option क्लियर होगी। फिर भी नेक्स्ट कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे लाज़मी पूछिएगा। अल्लाह हाफिज़।